प्यासे के पास चल कर समंदर भी आएगा यू ठक कर ना बैठ ऐ मंजिल के मुसाफिर मंजिल भी मिलेगी और उसको पाने का मजा भी आएगा जैहिंजवनों कैसे आप सभी आसे करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आप सभी की तैयारी है वो बहुत अच्छी चल की वेकेंसी है उसके लिए आप तैयारी श्टार्ट कर चके हो तो उस तैयारी में चार चांद लगाने के लिए जो सबसे ज्यादा साल में पूछे गए हैं बहुत ही आराम से बड़े प्यार से इसका हम solution करने वाले हैं और ऐसे पढ़ेंगे कि पेपर में मज़ा आजाएगा और जो किशन्स मढ़ेंगे वैसे ही किशन्स आपके पेपर में आएंगे क्योंकि previous year का मतलब ही यही होता है कि पेपर में पूछे गए किशन्स ठीक है तो चलिए स्टार्ट करते हैं और आपके अंदर जो motivation है जो energy है वह आपके अंदर जवरदस्त होनी चाहिए क्योंकि अगर energy और motivation रहेगा तभी आप अच्छी चे पढ़ पाओगे और अपनी तयारी में च्यार चांद लगा पाओगे तो चलिए शुरुवात करते हैं पहला किशन्स आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है और पेपर आप देख सकते कौन सा पेपर है 25 जनवरी 2019 को जो 1st shift में आपका एक्जाम हुआ था वो पेपर हम यहां पर कर रहे है पहला किशन्स आपकी स्क्रीन पर है मैं थोड़ा और जून कर देता हूँ आपको अच्छे से दिख जाए इसमें क्या दिया गया है कि दी गई आकरती में कितने तिरबुज है या दी इसलिए मैं आपको एक बर समझा देता हूँ पहली क्लास है न इसलिए हम समझा देते हैं फिर बाद में तो मैं ट्रिक्स आपको शिखा दूआ उसके बाद तो आप चुटकियों में आंसर निकालोगे अभी तो हम काउंट कर लेते हैं देगे सबसे पहले इसके अंदर आप होती हैं जिसकी तीन भुजाई होती है उसको तिर्बुज बोला जाता है इस बात को याद रख लेना तीन भुजाई होनी चीए ठीक है और जिसमें एक कोण समकोण हो वो समकोण तिर्बुज हो जाता है ये भी हो जाता है ठीक है दो तिर्बुज अपनी बन गई उसके बा यहां से लेकर यहां तक यह बन रही है जो यह तिर्बुज बन रही है वो कौन सी हो जाएगी आपकी पांच वी तिर्बुज हो जाएगी यहां से लेकर यहां तक पांच आपकी आज की है उसके बाद पांच के बाद देखें हम छटी तिर्बुज देखते हैं और वो कौन सी होगी यह देखो यह वाली जो तिरबुज है ना यहां से और यह ऐसे पूरी यह वाली यह हो जाएगी आपकी छटवी यहां से यह ऐसे बन रही है यह हो जाएगी आपकी साथ भी तिरबुज ठीक है और यहां से लेकर यह बलेक चेंज नहीं हुआ क्या हो जा भाई बलेक चल तिरबुज होगी तो option number 1 क्या हो जाएगा यहाँ पर correct answer हो जाएगा अपने को तिरबुज count करना था कि इस वाली में कितनी तिरबुज है आराम से हमने count कर लिया क्योंकि यह तो बिल्कुल छोटा ही था जिसमें हम आराम से गिन सकते हैं और जब tricks वाली class आएगी उसके बाद क दूसरा question से आपके सामने यह वाला है जो आपके exams में पूछा जाता है coding decoding का बहुत अच्छा question है कि joint का code आपको यह दिया गया है और आपको label का code बताना है क्या होगा इसका code दिया गया है इसका code आपसे पूछा है तो मतलब क्या है कि इसका सम्मन से होगा क्या हुआ भाई j के start पर क्या लिखा गया है N लिखा गया है अब J के स्थान पर N कैसे लिख सकते हैं जिसको नंबर याद हो तो नंबर से लिख लो लेकिन जिसको नंबर याद नहीं है J के बाद आता है K, L, M, और N यानि चोथा लिखा हुआ आप बोल सकते होगी प्लस 4 करके इसमें लिखा गया है इसमें क्या क्या गया है प्लस 4 करके लिखा गया है तो सेम HD इसमें भी होगा L के बाद क्या आता है M, N, O, और P इसका मतलब P होना चीए ये पहला अकसर सभी में P है इसमें नहीं है तो ये तो अंसर हो नहीं सकता अब दूसरा चक्रो इसके बाद क्या है O है O के बाद क्या आता है P, Q, R, S इसका मतलब क्या है कि इसमें भी 4 प्लस किये गए है तो अब अपने को क्या करना है A में 4 प्लस करना है तो A के बाद क्या आएगा B, C, D और E आएगा और आप direct भी कर सकते हो कि भाई एक नमबर पे आता है इसमें चार जोड़ेंगे तो पास नमबर वाला अपने को बताना है और पास नमबर वाला E होता है तो इसका मतलब P के बाद क्या आजाएगा आपका E आजाएगा दूसरा दूसरा alphabet E होना चाहिए अब यह नहीं हो सकता आप देखो यहां तक यह 3 common है तो इसमें आपको 3 तो देखने के आप सकता नहीं है दो तो आपनी निकाली तीसरा देखने के आप सकता नहीं है अब I और J में से कौन सा होगा अपने को चोथा alphabet देख लेना है N का क्या code बन रहा है R बन रहा है तो N का क्या आएगा क्या हो जाएगा आपका सही है N के बाद क्या आएगा O, P, Q और R इसका मतलब इसमें भी 4 add किया गया है इधर E में 4 add कर देंगे E पांसवे नमबर पे आता है इसमें 4 add करेंगे 9 नमबर पे कौन सा आता है J नहीं आता I आता है तो ये वाला ही आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा या वैसे करना चाहते हो वैसे भी कर सकते हो कि बाई E के बाद क्या आएगा F, G, H और I तो इसलिए I आजाएगा और I इसमें दिया गया है option नमबर ए क्या हो जाएगा correct answer हो जाएगा बहुत अच्छे से समझा दिया है कि कैसे कैसे क्या होता है अब आगे ऐसा किशन्स आएगा उसका answer आप खुद करना ये वाला किशन्स देखें स्रीज वाला स्रंखला वाला किशन्स है और स्रंखला से भी काफी किशन्स आपके exam में आते हैं देखें क्या है कि 12, 33, 64, 85, 116 है अगला क्या होगा अब 12 से क्या हुआ है 12 से 33 हुआ है 12 से 33 कब हो सकता है इसमें क्या जोड़े तब ये 33 बन सकता है अगर देखो आप इसमें 21 जोड़ देते हो तो 33 बन जाता है और कैसे पता करेंगे इसमें से ये माइनस कर लो 33 में से 12 माइनस करेंगे 21 आ रहा है 33 के बाद क्या खा हुआ है 64 लिखा हुआ है अब 64 कब आ सकता है जब इसमें 31 जोडेंगे तभी ये 64 आ सकता है उसके बाद 64 के बाद क्या लिखा हुआ है 85 लिखा हुआ है ये 85 कब आ सकता है 85 में से चोशन माइनस कर लो 21 करने पे आता है 21 जोडने पे आता है 85 के बाद क्या हो रहा है 116 हो रहा है 116 कब आएगा जब इसमें 31 जोडा जाएगा अब यह एक स्रीज बनती हुई जा रही है 21 से 31 फिर 21 फिर 31 मतलब 21 31 21 फिर 31 तो अब क्या जोडा जाएगा 21 जोडा जाएगा तो इसमें 21 जोड़ो और आपका आंसर आजाएगा जब आप 116 में 21 एड करते हो तो यहां से बनता है कितना 137 तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों 137 हो जाएगा उप्सन नंबर C क्या है आपका यहां पे correct answer हो जाएगा, क्या बात समझ में आगी सभी को, ऐसे आपको करना है, देखना है, जल्दबाजी नहीं करनी, जल्दबाजी करोगी तो आप सोचोगे कि सभी में 21 एड हो रहा है, ठीक है, पूरा चेक करना है आपको, जब तक सब कुछ confirm ना हो जाए, सब कि जो railway में reasoning है न, वो पहले हल्की फुलकी आती थी, लेकिन उस समय से बहुत अच्छी reasoning आने लग गई है, और आर्पी अप कॉंस्टेबल और ऐसा ही की बात करूं, तो बड़ी दिवर्दस्त reasoning पूछी जाती है, जब हम इसकी तैयारी करना start करेंगे, जब आपको topics पढ़ा पी का समद्ध किस से होगा, कुछ नहीं, जो हमने थोड़ी देर पहले किया था, कि F में क्या जोड़े की M आता है, वैसे ही P में हमें जोड़ना है, और answer आप सभी को comment करना है, क्योंकि इतना आसान कि शिंस मैं नहीं करवाने वाला, मैं आपको सिखा चुका हूँ, बीना topic होता तब हम कुछ सोचते, reverse alphabet, इसका reverse alphabet है ही नहीं, तो हमें सोचने के आपसता है भी नहीं, ठीक जी, चलो हम अगला किशन से दखते हैं, अब ये वाला किशन है ना, बहुत कम स्टूडेंटें इस ट्राइप की किशन पढ़े होंगे, लेकिन ये आपके आर्पे आपके एक एजाम में आता है, तो अब हम इसको पढ़ते हैं, धान से देखो किशन से बहुत अच्छा है, और इस टाइप की किशन साते हैं ना, फिर एक दो, दो, तीन, तीन किशन से एक साथ आगाती हैं, देखो क्या है, रेहान, ट्रम्प, जोर्ज, पिटर, हैंडरी, पोल और फिं ट्रम्प और पिटर, पिटर और फिंच के बीच खड़े लोगों की संख्या समान है, अब साथ हैं, तो इसका मतलब साथ है, तो ये साथ स्थानों पर होंगे, तो चलो हम पहले साथ स्थान बना लेते हैं, यहां हमने साथ साथ स्थान बना लिया, ट्रम्प और पिटर और खड़े लोगों की संख्या समान है इसका मतलब मान लो कि अगर यहाँ पर अपना कौन है ट्रम्प है ठीक है कौन है ट्रम्प भाई साब है और इसके बाद क्या है पीटर और पीटर और फिंच नीचे क्या हो गया आपका फिंच हो जाएगा और बीच में आना चीए अपना कौन पीटर आना चीए तो यह हमारा पीटर हो जाएगा ऐसा क्यों लिखा क्योंकि बीच में संख्या समान होनी चीए तो बीच में दो इधर है दो इधर है इसलिए बीच में संख्या क्या होगी ट्रम्प और पीटर और आपका जो पीटर और फिंचा है इनके बीच की जो संख्या वो समान होगी बराबर होगी आगे देखो ट्रम्प और हैंडरी पडोसी है अब क्या बोला कि ट्रम्प और हैंडरी है वो पडोसी है अब ट्रम्प और हेंडरी पिडोशी कब हो सकता है उपर तो है नहीं यहाँ पर होगा तो हेंडरी को हम यहाँ पर लिख देंगे कि हेंडरी क्या हो जाएगा ट्रम्प का पिडोशी हो जाएगा उसके बाद देखो क्या है कि जोर्ज एक सरे से तीसरे और रेहान से तीन स्थान आगे है जोर्ज एक सरे से तीसरे पर है तो ये वाले सरे से देखोगे तो यहाँ पर होगा इस वाले सरे से देखोगे तो यहाँ पर होगा लेकिन आगे देखो क्या है रेहान से तीन स्थान आगे है अगर पंगती हमारी ऐसी बन रही है आगे होना पड़ेगा तो इधर आना पड़ेगा उसको इसका मितलब उसको यहां पर आना पड़ेगा तो क्या हो गया जोर्ज एक सरे से तीसरे तो यहां पर कौन हो जाएगा भाई अपना जोर्ज हो जाएगा जोर्ज एक सरे से तीसरे पर हो गया और रेहान से तीन स्थान आगे है तीन स्थान एक दो तीन तीन स्थान आगे है क्या है कि रेहान से तीन स्थान आगे है अब यह तो रेहान अपना देखो इधर होगा एक या दो स्थान आगे हुआ यहाँ पर होगा तो एक दो तीन स्थान आगे होगा तो इसका मतलब रेहान कहाँ पर है इस वाली जगह पे रेहान को बैठा हुआ है उसे एक दो तीन स्थान क्या हो गया आगे हो गया आगे देखो पीटर और हेंरी के बीच में कौन खड़ा हुआ है ये अपने को बताना है ये हमारा पीटर है ये हमारा हेंरी है इसके बीच में कौन है इसके बीच में जोर्ज साथ है तो option number C correct answer हो جाएगा क्या हो जाएगा George हो जाएगा क्या हो जाएगा George हो जाएगा answer भी check कर सकते हो C आपका यहाँ पर बिल्कुल correct answer हो गया बस ध्याम से लखते वे जाना और यहां पर भी आपसे पूछ सकता है, जब साथ दोस्त हैं, छै दोस्तों के बारे में हमने लिख लिया, जो बच गया, कौन बच गये भाई, पोल भाई साब बच गये हैं, तो यहां पर कौन होगा, पोल भाई साब यहां पर होगे, इस वाले इस्थान पर कोल भाई साब आ जाएगी ठीक है एक बर सभर बने लो आंसर आराम से निकल जाएगा अब अगला किशन देखो वो भी ऐसा ही है ठीक है ये सेम एजडिज है तो आपको बताना हाई इस वाले में क्या बताना है कि उर्द्वादर पंक्ति ने पीटर कहाँ है ये अपने को बताना है पीटर देखो पिटर यह रहे एक दो तीन चार एक दो तीन चार इसका मतलब कहा पर है चोथे स्थान पर है पीटर भाई साब तो हम से क्या पुछा है अब यहां पर चोथा स्थान तो लिखा हुआ नहीं है दो स्थान आगे हैं नहीं होगा ठीक है उर्द्वादर परिति के अंत में अंत में नहीं है, ट्रम्प से दो स्थान पीछे है, तो देखो ट्रम्प कहां पर है, ट्रम्प यहां पर है, इस से दो स्थान पीछे है, तो तीसरे स्थान पर है, यह आपका हो सकता है, ठीक है, दो स्थान पीछे है, तो ट्रम्प से एक दो स्थान, लेकिन यह तीसरे स्थान ये नहीं होगा दोस्थाण ही तीस्रे स्थार पर है तो ये भी नहीं होगा उर्द्वादर पंक्ति के मद्दे में है, बीच में है, बिल्कुल शही है, क्योंकि थोड़ी देर पहले ही हमने किया था, कि बिल्कुल बीच में है, तीन यहां से, तीन यहां से, पीटर भाई साब बिल्कुल बीच में आ गया, तो क्या हो जाएगा इसका, कि बिल्कुल बीच में है, मद्दे में है, त यहां पर ट्रंप है एक स्थान दो स्थान दूसरे स्थान पर जोर्ज है दो स्थान यह तीन स्थान पीछे हो गया ठीक है तो ऐसे अपने को करना है एक ही किशन से आपकी दो किशन बन जाएंगे अगर आपने उसको सही से लगा लिया कभी दो किशन पूछता है कभी तीन के उपर depend करता है आगे देखो अपना क्या है वैसे तो देखो क्या है कि RTF में English नहीं आती लेकिन ये questions आप तभी कर पाओगे जब आपको इस English आती होगी या इनका मतलब पता होगा देखो क्या है कि निमन दिये गए ये पांच पदों में से चार किसी परकार से समान है इसलिए वे आपस में एक सम्मू बनाते हैं इन में से कौन सा इस सम्मू से सम्मधित नहीं है वो अपने को बताना है कि अलग कौन सा हो जाएगा ये अपने को बताना है कि इन में से अलग कौन सा हो जाएगा देखो रीमार् क्रिटिशिजम और कॉम्यूट इसमें से अलग कौन सा हो जाएगा अलग बताईगे पहलीन को मतलब पता होगा तभी आप कर पाऊगे जैसे मैं मतलब बता जिता हूँ फिर तो आप कारीद होगे इतना मुझे पता है रिमार्क का मतलब होता है किसी के उपर कुछ बोलना ठीक है किसी को कुछ बोलना उसी को रिमार्क बोला जाता है या आपे जिसको बोल सकते हो कि ताने कसना बोल सकते हो या और एक चीज होती है अगर कोई सामने आता है उसको बोला जाता है कुछ भी बोल देते हैं उसी को बोले जाता है रिमार्क, ठीक है, ओपीनियन, ओपीनियन भी यही होता है, किसी के बारे में कुछ बोलना, कमेंट, अब कोई वेक्ति है, उसके बारे में कमेंट करना, आप सभी जो कमेंट करते हो, उसका मतलब क्या होता है, किसी के बारे में कुछ बोल रहे हो, आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप कमेंट करोगे सर वीडियो अच्छा लगा समझ में आ गया तो वो क्या होगे किसी चीजी के बारे में कुछ बोलना अच्छा बोलना या बुरा बोलना उसी को बोला जाता है क्रिटीशिजम इसका मतलब भी होता है किसी के बारे में बोलन अलोचना करना तो यह क्या होगे? 4 एंग जैसे होगे Commute का मतलब होता है आना जाना तो यह अलग हो जाएगा तो यही आपका answer है यही आपका answer है ठीक है? यही आपका answer हो जाएगा आगे देखो क्या है? कि निमन सरंखला में आने वाली अगली संख्या ग्याद करें तो इसमें अगली संख्या बताओ क्या है तीन अठाइस तरिपन अठंतार एकसो तीन और आगे बताने क्या एगा इसको किया तो कितना आगया वही पच्चिस आगया तब ही आया है ठीक है 25 इधर देखोगे तो कितना होगा 28 दोनी 56 है तो इसका मतलब इसमें भी 25 जोड़ा गया है इसमें करके देखो तो इसमें 25 जोड़ोगे तो ही 28 रहा है और यहाँ पर भी क्या है 25 ही जोड़ा गया है तो इसमें भी 25 जोड़ो तो 25 जोड़ेंगे तो 128 हो जाएगा 128 क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा 128 यह तो बिलकुल आसान था इसमें तो जो सभी में जोड़ा जा रहा है सेम त्रंकल आगे बढ़ रही है तो सेम ही आमें जोड़ना था वो आमने जोड़ दिया और हमारा आंसर है अराम से निकल गया है मैं इसका थोड़ा जूम करता हूँ फिर आपको समझाता हूँ फिर options को बाद में ध्यान देगे options में बाद में ध्यान देगे पहले इसको समझ लो देखो जिधर आपको ये दिखे ऐसे तो जिस तरब ये दो लाइने होना इसका मतलब है कि इधर वाली संख्या बड़ी है और जिधर ये एक आपको दिखाई देए चोटे वाला हिस्सा इसका मतलब इधर वाली संख्या क्या है चोटी है और इसका मतलब क्या होता है बराबर इक्वल होता है और जब ये ऐसे लग जाए या ऐसे लग जाए इसका मतलब है कि बड़ा है और बराबर है इसका मतलब क्या है चोटा है और बराबर है ठीक है वो संख्या मैंने आपको बता दी है इधर वाली संख्या बड़ी इधर वाली संख्या चोटी इधर वाली संख्या बड़ी इधर वाली संख्या चोटी यह अपने को देखन होता है चलो आप इसको देखते हैं और समझते हैं और समझेंगे तो आंस और भी आराम से निकल जाएगा क्योंकि समझना पड़ेगा यहां से आपके आर्टी अप में दो से तीन किशन्स आते हैं तो आप इसको इग्नोर बिल्कुल नहीं कर सकते वैसे तो मैं इसकी क्लास ले Dla P ठीक है और लेस्टेन L लेस्टेन वाई है यह आपका हो गया यह आपका गठन हो गया कोई दिक्कत नहीं है उसमें जैसे लिखा हुआ है उसी पढ़ाम देखते हैं आप निशकर साब को बताना है कि सी बड़ा है एम से इस को देखो सी बड़ा हैं यह दो सी बड़ा होन तो M से बड़ा कोन हो गया O और O के बराबर C है अब M से बड़ा O हो गया और O के बराबर C है तो इसका मतलब यह हो गया कि CB है M से बड़ा है सिंपल सी बात है यह समझे गे न जब M से बड़ा O है और आप से बड़ा कोई भाई है आपका पर उस भाई के बड़ाबर कोई दूसरा लड़का है तो भाई बड़ा है तो वो भी लड़का क्या हो जाएगा बड़ा हो जाएगा जब दोनों एक साथ के हैं तो ऐसा ही है कि M से बड़ा O हो गया तो O के बराबर C है तो C है वो M से बड़ा हो जाएगा इसका मतलब पहले वाला बिल्कुल सही है दूसरे वाला देखो C बड़ा है P से अब C बड़ा है P से इसको देखो ध्यान से पहले वाला तो अपना हो गया है सही है कथन दूसरा देखो C बड़ा होना जाएगे P से अब P है ये P से छोटा M है P से छोटा M है M से बड़ा O है और O इसके बराबर है ये तो हमें पता चल गया कि C है M से बड़ा है लेकिन M से बड़ा PB तो है हमें ये नहीं पता कि कौन जाधा बड़ा है तो जाधा बड़ा नहीं पता तो इसके बारे में नहीं बता सकते कि या सही है गलत ह तो ये कथन क्या हो जाएगा गलत हो जाएगा पहला पहला सही हो जाएगा तो इसका क्या हो जाएगा केवल निशकर्स एक अनुसरन करता है ठीक है जी पहला पहला सही हो जाएगा बागी कोई शबी होगा कि केवल निशकर्स एक अनुसरन करता है ऐसे अपने को देखना होता ह बागी छोटी छोटी चीजे आए वो क्लास में मैं आपको समझा दूंगा फिर आप आराम से कर लोगे यह वाला किशन देखिए बड़ा आसान किशन है कि कि चंद्रमा का संब्ध रात से है तो सूर्य का संब्ध किस्से होगा आप सभी जानते हो चंद्रमा है वो हमें रात मे उजाला डेटा है उसी तरीके से सूर्यय हूं काम हमें उजाला देता है प्रकास में तो इसका अंसर होजाएगा दिन, और और د क्या होगा इसका बिल्कुल रात हो जाएगा बड़ा आसान किशन इस था आपका है कि यह वाला देखिए पासे वाला क् summid है आपको बताना है कि J की स्थायक है विप्रित क्या होगा तो इसकले तो बिल्कुल सिंपल है start करते हैं जो common है उससे start कर लो तो G common है तो G से start करो GHI ऐसे आपको हमेशा start करना है इस बात को याद रख लेना ऐसे start स्टाट करना है doisjob स्टार्ड उससे करना है जो दूनुमें कोंद लाकल का मितलब दोनों मिला दिया екहां अजीशन रभी है फिर एच और फिर अभी इसे में एसे लिखेंगे जी से स्टार्ड करेंगे तो जी हो जाएगा उसके बाद के और उसके बाद जे अब देखो ये एक दूसरे के विप्रित हो गए पूछता क्योंकि इसमें L नहीं है लेकिन हमसे किसका पूछा है जे का पूछा है तो जे के विप्रित क्या होगा I होगा तो option number D क्या हो जाएगा यहाँ पर correct answer हो जाएगा option number D correct answer हो जाएगा ऐसे करना बड़ी प्यार से ठीक है बस इस बात को याद रह लेना कि जो common है उसको लिखना है और clockwise जिस तरीके से अपनी घड़ी चलती है घड़ी कैसे चलती है ऐसे चलती है बार है एक दो तीन च्यार पांच से साथ आट नो तस ज्यारा बार है इस तरीके से तो ऐसे अपने को लिखना है ठीक है इसी को clockwise बोला जाता है जो विप्रित चले उसको anti-glockwise बोला जाता है घड़ी की दिशा में या घड़ी की विप्रित दिशा में बोला जाता है आप देखो ये blood relation वाला vision है blood relation वाला है और इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं और फिर करते हैं इसका answer देखो A for B का मतलब है कि A है वो B की माँ है A for A, A3B का मतलब है A, B का पिता है A, 5B का आर्थ है कि A, B की बहन है और A, 7B का मतलब है कि A, B का भाई है आप बोलोगे सर जी ये क्या है यहाँ पर देखो यहाँ पर भाई ये जो 7 लिखा हुआ ने इसका मतलब क्या है भाई है पांच लिखा हुआ है इसका मतलब क्या है बहन है तीर लिखा हुआ है इसका मतलब क्या है पिता है च्यार लिखा हुआ है इसका मतलब है मा है इसको यूज करना है और इसको करके हमें आंसर निकालना है कि क्या होगा चलो अब आराम से निकालते हैं सबसे पहले लिखो P 7 Q P 7 Q 7 का मतलब है कि P 7 Q का मतलब है कि A है वो B का भाई है इसका मतलब पहले वाला भाई हो जाएगा दूसरे वाले का A है B का भाई है तो पहले वाला दूसरे वाले का भाई हो जाएगा तो इसका मतलब क्या हो गया कि P है वो भाई है भाई है डिब्बे में बंद करतेंगे आत्मी है किसका भाई है तो यह हो जाएगा आपका क्यों का भाई हो जाएगा क्यों का हमें कुछ नहीं पता कि मैं लड़का या लड़की है भाई तो लड़के का भी हो सकता है ठीक है तो हमें नहीं पता तो इसको अ कि पहले वाली देहर्शन है दूसरे वाले की तो क्यों क्या होगी गोले में एगे और कि कि बेहर्ट है और यह मैंने आपको समझाया हुए, शिंबल होता है, जिसे हमें पता चलता है कि भाई बहने तो बराबर का, और मीठी नोग जोक होती है, तो अब डाउन चलता रहता है, यह हो गया R, आप देखो, यहां तक कर लिया R, 3, S है, तो 3 का मतलब है कि A है, वो B का पिता है, A है, B का प पिता है, पहले वाला पिता है, दूसरे वाले का, तो R पिता है किसका S का, तो इसका मतलब पिता है, तो आदमी हो जाएगा, और किसका पिता है, तो S का पिता है, तो S का पिता R हो गया, और यह इसकी बहन और बहन का भाई क्या होगा, भाई, जो आपकी बहन है, उसका तो किया हो जाएगा आपका भाई हो जाएगा तो पिता का भाई क्या लगता है आपको भाई नहीं लिखना क्योंकि क्या पूचा यहां पर लिखते नहीं है तो क्या हो जाएगा चाचा हो जाएगा अंकल हो जाएगा तो option number B क्या हो जाएगा यहाँ पर correct answer हो जाएगा ठीक है option number B क्या हो गया यहाँ पर correct answer हो गया समझ में आ गया तो यह जो दिखे होए थे ना उनको इस हिसाब से लिखना है कि आराम से आपका अंसर आजाए जल्दबाजी कुछ मी नहीं करने ठीक है तो ये कुछ किशंच मैंने आपको करवा दिये जिसे आपको पता सल जाएगा कि किस तरीके की किशंच आते हैं ये क्लास कैसे लगी क्या हमें इस स्रीज को कंप्लीट करना चाहिए डेली कंटिनू कर करना चाहिए आप कमेंट करके जुरूर बताना और अगर आप इस प्रिवियस येर पेपर की पीडियाप चाहते हो तो आप हमारा टेलिग्राम चनल जोईन कर सकते हो जो परवीन किटारिया क्लाशिज के नाम से है वहाँ पर इसकी पीडियाफ है वो आपको मिल जाएगी औ यहां पर दिया हुआ है डिस्कृप्सन में धिया हुआ है और सर्फ करके भी कर सकती है जवाई परवीन किटार्या क्लाशिज के नाम से है मिलते है नेक्स वीडियो में वीडियो अच्छा लागा तो लाइक कर देना अपनि दश्तों के साथ सेयर कर देना ऊर जो भी झाल झाल